नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ के जिला बीजापुर के स्वास्थ्य विभाग में भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत आप लोगों से कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा, कोई फीस नहीं लिया जाएगा, वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से सीधा भर्ती किया जाएगा। तो इस वीडियो हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो, विज्ञापन जारी किया गया है कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बीजापुर छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से lab technician, pharmacist, x-ray technician, वाहन चालक, staff nurse, सफाई कर्मचारी के पदों पर भर्ती किया जाना है। यहाँ आप लोगों से कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा, कोई फीस नहीं लिया जाएगा, सीधा वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्ती किया जाएगा। आप लोग यहाँ पद का नाम देख सकते हो, लैब टेक्नीशियन, मासिक वेतन दिया जाएगा चौदह हज़ार रुपये, शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए डीएमएलटी या फिर बीएमएलटी कोर्स पास होना चाहिए, इसी के साथ रजिस्ट्रेशन होना चाहिए छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल से। आप लोगों से साक्षात्कार लिया जाएगा 24 नवंबर 2021 को। फार्मासिस्ट को मासिक वेतन दिया जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये, शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए डिग्री या फिर डिप्लोमा इन फार्मेसी में 40% अंकों के साथ, इसी के साथ रजिस्ट्रेशन होना चाहिए फार्मेसी काउंसिल से। एक्सरे टेक्नीशियन को मासिक वेतन चौदह हज़ार रुपये दिया जाएगा, शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास साइंस विषय के साथ। साक्षात्कार लिया जाएगा 24 नवंबर 2021 को। ड्राइवर को मासिक वेतन दिया जाएगा दस हज़ार रुपये, शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए आठवीं पास और ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य है। staff nurse को मासिक वेतन दिया जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये, शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कोर्स पास होना चाहिए, इसी के साथ लाइव रजिस्ट्रेशन होना चाहिए छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल से। क्लीनर को मासिक वेतन दिया जाएगा आठ हज़ार आठ सौ रुपये, शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए आठवीं पास। दोस्तों इन सभी पदों के लिए जो साक्षात्कार वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन किया गया है वो 24 नवंबर 2021 को किया गया है। इन पदों के लिए आवेदक की न्यूनतम आयु होना चाहिए एक एक दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में न्यूनतम 18 वर्ष एवं अधिकतम चौंसठ वर्ष होना चाहिए। छत्तीसगढ़ शासन के नियम अनुसार आयु सीमा में छूट दिया जाएगा। और दोस्तों आप लोग यहाँ पॉइंट नंबर 14 पढ़ सकते हो जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आवश्यक दस्तावेज आवेदन करते समय निम्न अभिलेखों की स्वप्रमाणित छायाप्रति अनिवार्य संलग्न किया जावे। दसवीं की अंक सूची, जन्म तिथि के प्रमाण पत्र हेतु निर्धारित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के सभी वर्षों की अंक सूची, संबंधित डिग्री, इंटर्नशिप प्रमाण पत्र, छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल पंजीयन का जीवित प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी द्वारा जारी जाति प्रमाण पत्र। आप लोगों को ये सभी दस्तावेज डॉक्यूमेंट जिस दिन आप लोग साक्षात्कार इंटरव्यू के लिए जाओगे उस दिन आवेदन पत्र के साथ अटैच कर देना है, संलग्न कर देना है।
और दोस्तों, इसी विज्ञापन के नीचे जो आवेदन पत्र का प्रारूप है वो संलग्न है, अटैच है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोग यहाँ देख सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है, Bijapur dot G O V dot in पर जाकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन विज्ञापन डाउनलोड कर सकते हो। या तो मैं इस विज्ञापन का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके देख सकते हो। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि ऐसी काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।